होसला रख तेरा वक्त भी आएगा खुसी भी मिलीगे और मजा भी आएगा मत परवा कर उनकी जो आज देते हैं ताना जो कर देंगे सबसर जबाएगा तेरा जमाना लहरे बन जाए तुफान कस्ती का काम है बैना कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना अगर आपके अंदर विश्वास है तुम को हर काम कर सकते हो जो तुम्हें अच्छा लगता है और जो तुम सोचते हो हर समय गलती आपके सावने वाली की नहीं होती कभी कवार गलती तुमारी भी हो सकती है गलती नीम की नहीं होती यह वो कड़वा है खुदगर्जी तो जीब की होती है कि उसे मीठा पसंद है जो भी बोलिए सही बोलिए और अपना वेवार सही रखिए क्योंकि कोई भी व्यक्ति हमारा मित्रिय सत्रू बन कर संसार में नहीं आता हमारा वेवार ही उसे हमारा मित्रिय सत्रू बन आता है जिंदिगी में कभी किसी परकार की हार से मत डरना क्योंकि हार तो बस एक सबक है जो खुद को सुदरने का एक मौका देती है जिंदिगी में कुछ भी जमीन से उठाने के लिए जुकना पड़ता है इंसान का कद बढ़ा नहीं होता एडिया उठाने से उचाई तो आसिल होती है सिर्फ सर जुकाने से जिंदिगी में अच्छे लोग की तलास मत करो खुद अच्छे बन जाओ सायद आप से मिलकर किसी की तलास पूरी हो जाए ऐसी कोई मंजिल नहीं जहां पहुचने का कोई रास्ता ना हो जिंदिगी मिली है तो कुछ करके जा फिर सांसे लेकर वक्त गवाना जिंदिगी नहीं है एक बात याज रखना जब आपका होसला तूटे तो ये बोलना जरा काम्याब तो होने तो मुझे फिर मेरे दिनी भी बदल जाएंगे और जो चार लोग मेरे पीछे बात्ते करते थे वो मेरे आगे पीछे दोडेंगे किस्मत धोके वाज विचार होता है दुनिया का हर सौक पाला नहीं जाता कांच के खिलोने को उच्छाला नहीं जाता मैनत करने से हो जाती है मुश्किल आसान क्योंकि हर काम तकदीर पर टाला नहीं जाता मुश्किलों से भाग जाना असान होता है हर पहलु जिन्दगी का असान होता है डरने वाले को मिलता नहीं कुछ जिन्दगी में लडने वालों कदमों में जहान होता है आत्मा तो हमेशा से जानती है कि सही क्या है सुनोती तो मन को समझाने की होती है हजार गब मेरी फितरत नहीं बदा सकते क्या करूँ मेरी यादत मुश्कुराने की है दूसरों को कुछ बोलने से पहले हजार बार सोचना क्योंकि जो हम दूसरों को देंगे वही हमारे पास लोट कराएगा जब तूटने लगे होसला तो याद रखना बिना मेहनत के हासित तक तो ताज नहीं होते धूण लेना अंधेरे में ही मंजिल अपनी क्योंकि जुगनू भी कभी रोसने के मोहताज नहीं होते बस जाते जाते येतने ही कहूंगा जो सर्फिरे होते हैं वही इतियास रस्ते हैं समझदार लोग तो उनके बारे में सिर्फ पढ़ने में गुजार देते हैं क्योंकि परक अगर हीरेगी करनी होना तो अंधेरे का अंतिजार करना वन्ना धूप में तो कांच के टुकड़े वी चमकते हैं दोस्तों वीडियो को शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना और और हमारे प्रयास में भागी दर वन्ना और देखते हैं दारिक्स्टेकर मोटिवेशन